उधर बीजेपी आज पूरे प्रदेश में काला दिवस मनाएगी। तो 25 जून को काले दिवस के रूप में बीजेपी मनाएगी। कार्यकर्ता संविधान रक्षा का संकल्प भी आज के दिन लेंगे। तो जिला स्तर पर गोष्ठियाँ का भी आयोजन किया जाएगा। तो बीजेपी आज भारतीय लोकतंत्र के काले दिवस के रूप में इस दिन को मना रही है। आज के दिन 1975 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने आपातकाल की घोषणा की थी। तो आपातकाल की बरसी पर बीजेपी कार्यकर्ता पूरे प्रदेश में लोकतंत्र और संविधान की रक्षा का संकल्प दोहराएँगे। तो पार्टी आपातकाल के विरोध में जिला स्तर पर Black Day मनाएगी। तो खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी अवनीश कुमार हमारे साथ जुड़ गए हैं। अवनीश, क्या कुछ निकलकर सामने आ रहा है? भारतीय जनता पार्टी आज के दिन को काले दिवस के तौर पर मना रही है।
जी बिल्कुल, देखिए इंदिरा गांधी के शासनकाल में आपातकाल लगा था, उसको लेकर भारतीय जनता पार्टी आज काला दिवस मनाएगी। भारतीय जनता पार्टी की जितनी भी इकाइयां हैं वो अलग अलग गोष्ठियां करेंगी, वहां पे जो स्वतंत्रता सेनानी हैं उनको सम्मान करने का काम किया जाएगा।
हम्म।
और सबसे पहले शुरुआत होगी लखनऊ से। लखनऊ में सहकारिता भवन में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी मौजूद होंगे। वहां पे आपातकाल को लेकर काला दिवस मनाया जाएगा और वहां पे संगोष्ठी भी की जाएगी। इसी तरीके से गोरखपुर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ होंगे, जहां पे वह इस काला दिवस का जो कार्यक्रम रखा गया है, गोष्ठी रखा गया है, उसमें वह शामिल होंगे और संबोधित करते हुए लोगों को दिखाई देंगे। उसी तरीके से जितने भी जिले हैं उन जिलों में भी गोष्ठियों का आयोजन किया गया है। यानी भारतीय जनता पार्टी सीधे सीधे जो उस समय का आपातकाल है उसको याद करेगी और उस पर आक्रामक प्रहार भी करते हुए दिखाई देगी।
अवनीश, अगर बात की जाए तो अलग अलग जगहों पर अलग अलग कार्यक्रमों का आयोजन यहाँ पर है, गोष्ठियों का आयोजन यहाँ पर किया गया है और भारतीय जनता पार्टी लगातार जो आपातकाल की स्थिति थी इंदिरा गांधी के समय पर उसको याद करते हुए इस दिन को काले दिवस के रूप में मना रही है। यानी कि सीधा प्रहार कांग्रेस पर यहाँ किया जा रहा है। लेकिन अगर हम बात करें कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की, तो उनका भी बयान सामने आया था। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा था कि हमने तो घोषित करके आपातकाल यहाँ पर बताया था, लेकिन अभी इस वक्त देश में अघोषित आपातकाल की स्थिति बन रही है। यानी भारतीय जनता पार्टी पर ही प्रहार करते हुए वो नजर आए थे। तो लगातार जो आरोप प्रत्यारोप की राजनीति है वो दोनों ही ओर से देखने को मिल रही है।
जी बिल्कुल, देखिए भारतीय जनता पार्टी आज काला दिवस तो मनाने जा रही है, लेकिन कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी आपातकाल का जिक्र किया था। उन्होंने कांग्रेस के शासनकाल में जिस तरीके से आपातकाल घोषित किया गया था उसको याद किया और जितने भी लोगों पे अत्याचार हुआ उनकी चर्चा उन्होंने की थी। इसी का जवाब देते हुए कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि हमने घोषित आपातकाल किया था, वो एक दौर था, लेकिन इस समय दस साल से जो अघोषित आपातकाल है उस पर चर्चा होनी चाहिए। यानी एक तरीके से कहा जाए तो आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है वो फिलहाल जारी है। लेकिन आज जो गोष्ठियां होंगी उन गोष्ठियों में देखना होगा कि खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री क्या कुछ कहते हुए दिखाई देते हैं, प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी क्या कुछ कहते हुए दिखाई देते हैं। और भारतीय जनता पार्टी हर साल 25 जून को जो काला दिवस है वो मनाती है और कांग्रेस के शासनकाल में लगे हुए आपातकाल पर वो प्रहार करते हुए दिखाई दी।
हम्म अवनीश, वहीं जिस तरीके से संविधान रक्षा का संकल्प भी आज भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता लेने वाले हैं और पिछले कुछ समय से हम लगातार देख रहे हैं कि एक होड़ सी है कि कौन संविधान की रक्षा करेगा। आखिर ऐसी स्थिति बन क्यों रही है कि संविधान की रक्षा करने की जरूरत यहाँ पर आन पड़ी है? चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, सभी दम भरते हुए नजर आते हैं कि हम संविधान की रक्षा करेंगे और लगातार जो कार्यकर्ता हैं वो भी इसी तरह से प्रदर्शन कर रहे हैं, संविधान का हवाला देते हुए ये तमाम कार्यक्रम यहाँ पर किए जा रहे हैं और लगातार ये कहा जा रहा है कि संविधान को बचाने का संकल्प लिया जा रहा है। तो आखिर संविधान को खतरा है किससे?
जी बिल्कुल, देखिए अगर एक तरीके से कहा जाए तो लोकसभा चुनाव के दौरान ये तस्वीर सामने आई थी जब विपक्ष के नेता संविधान की प्रतियां लेकर लगातार भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर आरोप लगा रहे थे। उनका साफ कहना था कि जो 400 पार का नारा दिया गया है वो संविधान बदलाव के लिए दिया गया है और इसी का नतीजा रहा कि जब नतीजे आते हैं तब वो चौंकाने हुए होते हैं। और खुद राहुल गांधी को देखा गया कि वो लगातार संविधान की जो कॉपी है उसको लेकर वह मंच साझा करते हुए दिखाई दिए। कल संसद में भी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने वह लगातार संविधान की जो प्रति है वह हाथ में लिए हुए थे, वह उनको दिखाते हुए नजर आए थे। तो एक तरीके से कहा जाए तो संविधान को लेकर जो राजनीति है वह तेज हो चुकी है। विपक्ष कह रहा है कि भारतीय जनता पार्टी संविधान में संशोधन करना चाहती है, संविधान बदलना चाहती है। वहीं भारतीय जनता पार्टी अपनी तरफ से संविधान बचाओ का नारा दे चुकी है और उसको लेकर शपथ दिलाने वाली है। तो साफ है कि अगर संविधान को लेकर राजनीति कहा जाए तो वह तेज हो चुका है और सभी ये दावा कर रहे हैं कि उनके कार्यकाल में ही संविधान सुरक्षित रहा है। चाहे वह केंद्र सरकार में इस समय भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वह अलग दावा कर रही है, विपक्ष के नेता अलग दावा कर रहे हैं कि अगर संविधान में किसी प्रकार का बदलाव होता है तो उसका कड़ा विरोध करेंगे और लगातार जो संविधान के प्रति है वो अपने साथ लेते हुए दिखाई दे रहे हैं।
चलिए अवनीश, आप बने रहिए हमारे साथ, आगे भी आपसे हम जानकारी लेंगे। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे लखनऊ की। उत्तर प्रदेश कैबिनेट की अहम बैठक आज है। तो आज सुबह 11 बजे से ये कैबिनेट की बैठक होगी और लोक भवन में यूपी कैबिनेट की ये बैठक होने वाली है। तो सीएम योगी की अध्यक्षता में ये बैठक होगी। तो बैठक में कई अहम फैसले लिए जाएंगे। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो आज सुबह 11 बजे से कैबिनेट की बैठक होगी और लोक भवन में यूपी कैबिनेट की ये बैठक होने वाली है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी अवनीश लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अवनीश, यूपी कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक आज होने वाली है, लोक भवन में इस बैठक का आयोजन होगा। क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आ रही है, क्या कुछ निकलकर सामने आ सकता है इस बैठक के बाद?
जी बिल्कुल, देखिए अगर बात की जाए आज की कैबिनेट बैठक की तो 11 बजे वो कैबिनेट बैठक होनी है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में होगी और इसमें माना जा रहा है कि करीब दो दर्जन जो प्रस्ताव हैं वह रखे जाएंगे उनको मंजूरी दी जा सकती है। इसमें पीडब्ल्यूडी का जो प्रस्ताव है वो भी है, इसमें पर्यटन विभाग का प्रस्ताव है, इसमें गृह विभाग का प्रस्ताव है, इसमें अलग अलग जो कई विभाग हैं उनका प्रस्ताव रखा गया है। जो सबसे अहम प्रस्ताव है वो है वन विभाग का। 35 करोड़ जो पौधे लगाए जाने हैं उनका निःशुल्क वितरण होना है, उससे संबंधित जो प्रस्ताव है उसको रखा जाएगा और उसे मंजूरी दी जाएगी, क्योंकि सभी सरकारी और गैर सरकारी विभागों को यह पौधे जो है निःशुल्क उपलब्ध कराए जाने हैं, उसको लेकर यह जो प्रस्ताव है वो बनाया गया। और फिलहाल आज माना जा रहा है कि उसको मंजूरी दे दी जाएगी। उसके बाद जो पैंतीस पैंतीस करोड़ जो पौधे लगाने का लक्ष्य है उसे पूरा किया जाएगा, उस अभियान को गति दी जाएगी।
बिल्कुल अवनीश, और लगातार हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में जो सक्रियता है वो दिनों दिन बढ़ती हुई नजर आ रही है, चाहे वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की हो या फिर भारतीय जनता पार्टी के तमाम जो कैडर है उनकी जो सक्रियता है वो भी लगातार दिनों दिन बढ़ रही है। ऐसे में कैबिनेट बैठकें भी लगातार हम देख रहे हैं। इससे पहले भी जो कैबिनेट बैठक हुई थी कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर मुहर लगी थी। आज भी ये कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है और उम्मीद यही की जा रही है कि आज भी कुछ महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है।
जी बिल्कुल, देखिए कई महत्वपूर्ण प्रस्ताव आ सकते हैं। सबसे पहला तो है कि पौधरोपण को लेकर, उसके बाद अगर एक तरीके से देखा जाए तो पर्यटन को लेकर कुछ प्रस्ताव रखे जा सकते हैं, क्योंकि लगातार सरकार जो है पर्यटन के क्षेत्र को बढ़ावा देने में लगी हुई है और उसको लेकर कई प्रस्ताव आ सकते हैं जिन्हें मंजूरी दी जा सकती है। उसके बाद अगर पीडब्ल्यूडी के क्षेत्र में कहा जाए तो सड़क निर्माण को लेकर और उस विभाग में तमाम ऐसे काम हैं जिनका होना अभी प्रस्तावित है, उस प्रस्ताव को रखा जा सकता है, उसको मंजूरी दी जा सकती है। और इसी क्रम में उत्तर प्रदेश सरकार ने यह साफ कर दिया है कि विकास की रफ्तार वो धीमी नहीं होने देंगे। खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार अलग अलग विभागों की बैठक कर रहे हैं। कल भी उन्होंने बैठक की थी, उस बैठक में कई दिशा निर्देश उन्होंने जारी किया, कई दिशा निर्देशों का उन्होंने जिक्र भी किया था और उत्तर प्रदेश सरकार जितने भी विकास के कार्य करवा रही है उसकी रफ्तार तेज करने का आदेश जारी कर दिया था।
चलिए अवनीश, हमारे साथ जुड़ने के लिए, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत शुक्रिया।